होली का त्योहार खुशियों और रंगों का त्योहार और ढेर सारे चटखारेदार व्यंजनों का त्योहार, जिसके बगैर तो होली या कोई भी फेस्टिवल अधूरे ही लगते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एकदम हलवाई और दुकान से भी ज़्यादा टेस्टी खस्ता रेसिपी, जिसे आप एक बार बनाएँगे आपकी पूरी फैमिली में हर किसी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे। हेलो फ्रेंड, मैं अनामिका आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल cooking with confidence में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम हलवाई से भी ज़्यादा, दुकान से भी ज़्यादा टेस्टी और खस्ता, एक नहीं दो नहीं पूरी तीन रेसिपी। और ये बनाना बहुत आसान है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाले हैं। अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ मसालेदार खस्ता काजू। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने दो कप मैदा ले लिया है। तो दो कप मैंने मैदा लिया है और साथ ही साथ मैं इसमें ले रही हूँ सूजी। तो आधा छोटा कप भर के मैंने सूजी ली है। ये मैं नॉर्मल वाली सूजी का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास थोड़ी सी बारीक वाली सूजी है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक चम्मच मैंने अजवाइन ले ली है और इसे मैं हाथों से क्रश करके डाल दूँगी। आप चाहे तो मैदे की जगह गेहूँ के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने और साथ में मैंने ले ली है इसमें मंगरेल, जिसे आ, कलौंजी भी बोलते हैं। तो आधा छोटा चम्मच मैंने मंगरेल ले लिए हैं और एक चम्मच मैं इसमें रोस्टेड कसूरी मेथी डाल रही हूँ। तो इसे मैं हाथों से क्रश करके डाल दूँगी। तो ये देखिए, मैंने इसे अच्छी तरह से हाथों से क्रश करके डाल दिया है और उसके बाद में मैं इसमें बारीक कटा हुआ धनिया डाल रही हूँ। तो ढेर सारा धनिया डालने वाली हूँ मैं, ये फ्रेश धनिया है। उसके बाद मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। तो नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसमें एक छोटा चम्मच भर के नमक डाल रही हूँ और उसके बाद में इसमें क्रंच आए और ये खाने में एकदम नटी फ्लेवर लाए, जिसके लिए मैंने इसमें तिल डाला है सफ़ेद वाला और इसे मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया था। और उसके बाद में मैंने इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाली है आधा चम्मच आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। अगर आप चिली फ्लेक्स नहीं डालना चाहते हैं तो आप जो रेड वाला पाउडर आता है ना चिली फ्लेक्स का, वो डाल सकते हैं। और सारी चीज़ों को मैंने बढ़िया से मिक्स कर दिया है। और अब मैंने लिए हैं लगभग दो बॉयल आलू बड़े साइज़ के हैं, इन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो आलू को मैंने लगभग एक घंटे पहले कद्दूकस कर लिया था। अगर हम तुरंत ही कद्दूकस करेंगे तो ये थोड़े से गीले गीले मैसी मैसी से हो जाएँगे। और अब मैं सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए, हाथों की हेल्प से पहले हम जो आलू लिया है हमने, उसके साथ में डो को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं डाल रही हूँ मोयन के लिए इसमें ऑयल। तो वन थर्ड कप मैं ऑयल डाल रही हूँ। आप चाहे तो घी का यूज़ कर सकते हैं। तो जो कुरकुरापन आता है वो ऑयल से आता है और जो खस्तापन आता है वो घी के साथ में आता है। तो आप जो भी डालना चाहते हैं वो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। और अब मैं मोयन को अच्छी तरह से लगा लूँगी।
तो ये देखिए, मैं हाथों से अच्छे से मसल मसल के इसमें बढ़िया से मैंने मोइन कर लिया है। बढ़िया से आ, दोनों हाथों से मसलें आप, जिससे इसका जो मोइन है वो बढ़िया से इसमें लग पाए। मैंने डो को हाथों से प्रेस किया है तो आप देख सकते हैं कि ये लड्डू जैसे बन रहा है। और अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डस्ट करके इसका बढ़िया सा डो बनाकर रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए थोड़ा सा पानी मैंने डाला है। एक साथ आप बहुत सारा पानी ना डालें क्योंकि हमने आलू डाले हैं तो हमारा जो डो है वो गीला हो सकता है। और डो को आप थोड़ा सा गीला ही थोड़ा सा सॉफ्ट डो बनाएँ जिससे कि हमने जो सूजी डाली है ना तो जब हम इसे रेस्ट करने के लिए रखेंगे और सूजी फूलेगी तो हमारा जो डो है वो बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। तो इसे मैंने लगभग 10 से 12 मिनट के लिए 15 मिनट के लिए रख दिया था रेस्ट करने के लिए। और ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं हुआ है, थोड़ा सा ही हार्ड हुआ है। और इसे मैं बढ़िया से हाथों से इस तरह से मसल लेती हूँ और थोड़ा सा चिकना कर लेती हूँ। तो अब मैं इसमें से थोड़ा सा पोर्शन ले लेती हूँ जितना हमें अभी यूज़ करना है। तो मैंने एक पेड़ा बना लिया है बड़ा सा और इसे मैं बढ़िया से बेल लेती हूँ। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा मोटा ही रखना है। आप चाहे तो थोड़ा सा ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि ये बिल नहीं रहा है तो। तो ये देखिए मैंने इसे बढ़िया से बेल लिया है, बढ़िया अच्छा बड़ा सा पूरी हमारा जो चकला है उसमें मैंने बढ़िया से इसे पूरा बेल लिया है। और ये देखिए मैंने इसे कितना मोटा रखा है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं किया है। और अब मैंने एक ढक्कन लिया है, आप देख सकते हैं आपके पास जो भी ढक्कन है जिस तरह का भी, जिससे हमारे जो काजू हैं वो बढ़िया से कट पाए। तो ये देखिए इस तरह से आपको इन्हें कट करना है। बहुत इजी है ये, बहुत आसानी से कट जाते हैं और बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए इसी तरह से मैं सारे हमारे जो मसालेदार काजू हैं उन्हें मैं कट कर लेती हूँ। तो अच्छे से सारी चीज़ों को मैंने कट कर लिया है, जितने भी हमारे काजू हैं बढ़िया से कट कर रेडी हो गए हैं। और अगर आप चाहें तो थोड़ी से बड़े बनाना चाहते हैं तो आप बड़े वाले ढक्कन का यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कटर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया से ये कट कर रेडी हो गए हैं। और इसी तरह से हमारे जितने भी मसालेदार टेस्टी खस्ता काजू हैं उन्हें मैं कट कर लेती हूँ। तो ये देखिए हमारे सारे काजू कट गए हैं। इस तरह से हमारे और भी जितना डो है वो सारे मैं इसी तरह से कट कर लेती हूँ। तो इन्हें बनाना बहुत आसान है। आपने देखा ना, हम मार्केट से लेकर आते हैं और हम सोचते हैं कि यार ये कैसे बनाए होंगे दुकान में, और आप देख सकते हैं इन्हें हमने कितने ईजिली घर पर बनाकर रेडी कर लिए हैं। और हमने जितना इसमें मसाले का यूज़ किया है उसके लिए आपको ऊपर से इसमें बिल्कुल भी मसाले को डस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और अब देखिए मैंने ऑयल गर्म कर लिया है। ऑयल को मैंने एकदम मीडियम टेम्परेचर पर गर्म किया है क्योंकि हम इसे जब फ्राई करेंगे तो ये बढ़िया से खस्ता और करारे फ्राई होंगे। करके मैंने ऑयल में हमारे जितने भी काजू हैं मसालेदार उनको मैंने डाल दिया है। और जल्दीबाजी हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, लगभग दो तीन मिनट के बाद हमें इसे स्पून की हेल्प से मिक्स करना है।
तो ये देखिए, मैंने दो तीन मिनट के बाद में आप देख रहे हैं ना, मैंने चम्मच का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। मैंने इसे फोक से अच्छे से अलट पलट कर दिया है। तो ये देखिए, अब मैं इसे स्पाइडर की हेल्प से बढ़िया से मिक्स कर लूँगी और अलट पलट करके इसे बढ़िया से गोल्डन ब्राउन सेक लूँगी। तो इसे हमें सेकते हुए लगभग 10 मिनट लगा है और आप देख सकते हैं ये कितने बढ़िया से फ्राई हो गए हैं, बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। और जितने भी हमारे काजू एक बार में फ्राई हुए हैं, सारे मैं निकाल लेती हूँ एक स्पाइडर में। आप चाहे तो एक पेपर पर निकाल लें, जिससे इसका एक्स्ट्रा जो भी ऑयल होगा वो सारा पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। तो एक आ, एक हमारा जो बैच है वो हमने फ्राई कर लिया है। इसी तरह से सारे बैच हमने फ्राई कर लिए हैं। और अब मैं कर लेती हूँ इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। तो ये देखिए कितने यमी और टेस्टी लग रहे हैं ये। मैं आपको इन्हें तोड़ कर दिखाती हूँ। ये कितने बढ़िया खस्ता और करारे बनकर रेडी हुए हैं। आप देख रहे हैं ये अंदर से कितने बढ़िया से इसमें लाइन आई है, यानी कि ये बहुत ही खस्ता बनकर रेडी हुए हैं। फ्रेंड, हम मार्केट से लेकर आते हैं और मार्केट से भी अच्छा फ्रेश और साफ़ तरीके से हम घर पर इसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड, आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगती है, मेरी रेसिपीज अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अब चलते हैं हमारी दूसरी रेसिपी के लिए। तो ये मैं बनाने वाली हूँ खस्ता क्रिस्पी करारे बिस्किट। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाना है। आप इसे चाट पापड़ी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है लगभग एक से डेढ़ कप मैदा और अब मैं डाल रही हूँ इसमें जीरे। तो ये देखिए साबुत जीरा ले लिया है मैंने आधा छोटा चम्मच। उसके बाद मैं इसमें एक चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ हाथों से क्रश करके। तो ये देखिए मैंने हाथों से क्रश कर दिया है, क्योंकि जो हमारी अजवाइन है ना, इसे हम यूज़ करते हैं खाने में। हाथों से क्रश करने के बाद इसका जो फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छे से इनहेंस होता है। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच इसमें कुटी हुई काली मिर्च। फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च लिए आप चाहे तो काली मिर्च का जो मार्केट से पाउडर आता है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाल दिया है, छोटा चम्मच नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है और अब मैं मोइन के लिए इसमें ऑयल डाल रही हूँ। तो ये देखिए मैंने छोटा कप मोइन लिया है, यानी कि छोटा कप ऑयल लिया है और इसे मैं थोड़ा सा ही डाल रही हूँ। बाद में अगर यूज़ होगा हमें तो हम इसका यूज़ बाद में करेंगे। मैं इसे अच्छी तरह से हाथों से मलकर इसमें बढ़िया से इसमें मोइन कर लूँगी। तो दोनों हाथों से मिक्स करने से क्या है, हमारा जो मोइन है ना मैदा में बहुत अच्छे से लगता है। और अब हमने जो बचा हुआ थोड़ा सा ऑयल था वो भी इसमें डाल दिया है और उसे भी हम बढ़िया से मोइन कर देंगे।
तो ये देखिए बढ़िया से मोइन हमने कर लिया है। ये देखिए एकदम लड्डू जैसे हम हाथ से पकड़ रहे हैं ना तो ये इस तरह से बन रहा है। और अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका बढ़िया सा डो बना लूँगी। तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो हमें नहीं बनाना है, थोड़ा सा सख्त डो बनाएँगे। जैसे हम रोटी का डो बनाते हैं ना, सिर्फ़ उससे थोड़ा सा ही हार्ड डो बनाना है हमें। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा पानी में डालते जा रही हूँ और इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है मैंने। तो ये देखिए हमारा जो डो है वो बनकर रेडी हो चुका है। और ये देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट रखा है मैंने, क्योंकि जब हम इसे रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो मैदा थोड़ा सा हार्ड होता है। तो मैंने इसे रख दिया है ढककर लगभग 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारा जो डो है वो बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है, बढ़िया से रेस्ट होने के बाद में और अच्छे से मुलायम हो गया है। और अब मैं इसे हाथों से थोड़ा सा मसल लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसे बढ़िया से मसल लिया है और अब मैं इसके छोटे छोटे से पेड़े कट कर लूँगी। तो एक मैंने पेड़ा कट कर लिया है और इसकी अच्छे से मैंने लोई बना ली है और अब मैं इसे बढ़िया से बेल लेती हूँ। तो मैं जैसे पूरी एक रोटी बनाते हैं ना तो इसकी एक मैं रोटी सी बना लूँगी, एक बड़ी सी। तो ये देखिए मैंने बड़ी सी इसकी बढ़िया से रोटी बना ली है और अब मैं इसके लिए साटा बनाने वाली हूँ। तो इसे हम रख देंगे साइड में। अब मैंने एक बोल ले लिया है, इसमें मैं डालूँगी देसी घी। आप चाहे तो जो डालडा घी आता है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसमें एक चम्मच देसी घी डाल दिया है। उसके बाद में मैंने इसमें एक चम्मच मैदा डाल दिया है और अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। आप चाहे तो इसमें थोड़े से ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो साटा है वो बढ़िया से बनकर रेडी हो गया है। और अब हमने जो रोटी बेल कर रखी थी ना, उसमें हम इसे बढ़िया से स्प्रेड कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से चारों तरफ़ यानी कोने कोने तक हम इसे बढ़िया से लगा देंगे। तो साटा हमने लगा दिया है और अब मैं रोटी को रोल कर लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से, और आप अच्छी तरह से इसे रोल करें क्योंकि जो बीच में इसमें अगर एयर हो जाएगी ना तो ये अच्छी तरह से हमें जिस तरह से इसे कट करना है ये कट नहीं हो पाएगा। तो इसे मैंने अच्छी तरह से कोट कर दिया है और अच्छी तरह से प्रेस करके चारों तरफ़ से इसे बंद कर दिया है। और अब मैं एक चाकू की हेल्प से इसे कट कर लूँगी। तो ये देखिए इस तरह से छोटे छोटे से पेड़े कट हो गए हैं हमारे। ये देखिए इस तरह से अगर आप खस्ता बनाएँगे ना तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे और जब ये हम हाथों से प्रेस करेंगे ना तो ये बहुत खस्ता और क्रिस्पी बनेंगे। तो इस तरह से सारे पेड़े हमने जो है बनाकर कट कर लिए हैं। ये देखिए, और अब मैं इसे बेल लेती हूँ। तो फ्रेंड आप इस तरह से अगर ये रेसिपी बनाएँगे ना तो I am sure ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप किस तरह से खस्ता बनाते हैं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो एक पेड़े को मैंने ले लिया है और इसे मैं बढ़िया से बेल लेती हूँ। आप देख रहे होंगे कि इसकी जो लाइंस हैं वो कितने बढ़िया से गोल गोल दिख रही हैं। जब हम इन्हें फ्राई करेंगे ना तो ये फ्राई करने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे से खुलकर आएँगे और बढ़िया से क्रिस्पी हो जाएँगे। तो इसमें मैंने थोड़ा सा साटा लगा लिया है, छोटी सी रोटी को बेल कर और ये देखिए मैंने इसे बढ़िया से प्रेस करके जैसे हम ट्रायंगल शेप में पराठा बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से मैंने इसे बनाकर रेडी कर लिया है और थोड़ा सा इसे बेल लिया है। ये देखिए कितने बढ़िया से ये बनकर रेडी हो गया है और इसी तरह से हमारे जितने भी खस्ता हैं उन्हें भी मैं बनाकर रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए मैं आपको दूसरा दिखाती हूँ। तो एक पेड़ा मैंने ले लिया है, इसे मैंने बढ़िया से बेल लिया है और थोड़ा सा मैं इसमें साटा लगा दूँगी, बहुत ज़्यादा साटा हमें नहीं लगाना है। और इसे मैंने बढ़िया से ये देखिए बढ़िया पलट दिया है, यानी कि ट्रायंगल शेप में इसे रोल कर दिया है और अब मैंने इसे बेल लिया है। और इसी तरह से मैंने सारे हमारे जो ट्रायंगल खस्ता है वो बनाकर रेडी कर लिए हैं और ये बहुत ज़्यादा पतले नहीं रखे हैं हमने, थोड़े से ये मोटे हैं। तो ये देखिए और अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। तो मैंने ऑयल को पहले से ही गर्म करके रखा है और ऑयल को हमें बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में गर्म नहीं करना है, एकदम लो फ्लेम में गर्म करना है। तो एक एक करके हमारी जो ट्रायंगल खस्ता है मैंने इसमें डाल दिए हैं और इन्हें आराम से सिकने दूँगी मैं, बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। और ये देखिए आप आराम से जब ये सिक रहे हैं ना स्लो फ्लेम में तो ये अपने आप ही ऊपर आते जा रहे हैं ऑयल में। हमसे एकदम बढ़िया से इन्हें सेकने देंगे, जल्दीबाजी हमें बिल्कुल भी नहीं करना। और अब मैं स्पाइडर की हेल्प से इसे स्लो हैंड से इसे पलट दूँगी। तो ये देखिए मैंने इन्हें पलट दिया है और कितने बढ़िया से ये गोल्डन ब्राउन कलर में अच्छे से फ्राई हो गए हैं, एकदम खस्ता फ्राई हुए हैं ये। एकदम स्लो फ्लेम में मैंने इन्हें फ्राई किया है और आप देख पा रहे हैं कि इनकी जो लेयर्स हैं वो कितने अच्छे से निकल कर आई हैं। और इसी तरह से हमारे जितने भी और बचे हुए हैं खस्ता उनको भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। तो फ्रेंड हमारे सारे जो खस्ता हैं बनकर रेडी हो गए हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है इनका। आप भी इस रेसिपी को इसी तरह से ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आपके फैमिली फ्रेंड में मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। इस होली आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है। आप बस एक चीज़ कर सकते हैं, अगर आप इसमें सूजी डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया से ये हाथों से एकदम मैश हो रहे हैं, यानी कि ये मुंह में जाते ही एकदम खुल जाने वाले हैं।
तो ये बढ़िया से हमारे खस्ता बनकर रेडी हो गए हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अब मैं बनाने वाली हूँ हमारे गोजा। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाना है। ये बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो सबसे पहले मैंने लगभग डेढ़ छोटा कप भर के मैदा ले लिया है और आप देख सकते हैं वन सेकंड कप यानी कि जो बड़ा वाला कप होता है ना, उससे आधे कप आप किसी भी एक मेज़रमेंट का जो कप है वो ले लें। उसके बाद मैंने इसमें लगभग दो से तीन छोटे चम्मच ऑयल डाला है। बहुत ज़्यादा ऑयल का मैंने यूज़ नहीं किया है और इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है और मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच सोडा डाला है जो हम बेकिंग सोडे का यूज़ करते हैं ना, जिससे हमारी जो गोजा है ना वो बढ़िया से सॉफ्ट और खस्ता बनेंगे। और मैंने डो को थोड़े थोड़े से पानी डाल के बढ़िया से सॉफ्ट बनाकर रेडी कर लिया है और इसे रेस्ट करने के लिए रख दिया है लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैं इसे बढ़िया हाथों से अच्छे से मैंने मसल लिया है। ये देखिए, और अब मैं इसे बेल लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने पहले इसे इस तरह से बेला है और अब मैं इसे चाकू से कट कर लूँगी, यानी कि हम तीन चार लेयर्स इसके कट कर लेंगे। तो एक बार मैंने इसे कट कर लिया है और इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने इसे ले लिया है। चारों हमारे जो पेड़े हैं मैंने ले लिए हैं और उसके बाद फिर से इसे बेल लिया है और उसके बाद फिर से मैंने इसे कट कर लिया है। अगर आप इस तरह से इसे बनाएँगे तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, खस्ता और लेयर्स आएँगे इसमें। तो ये देखिए, ये दूसरी बार हो गया है और एक बार और मैं इसे बेल लेती हूँ। ये देखिए, एक बार और कट कर लूँगी मैं। तो लगभग मैंने दो से तीन बार यानी चार बार लगभग ऐसे कट कर लिया है। और ये देखिए, तो आप इस तरह से अगर इसे बनाएँगे ना, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाले हैं। और अब हमने इसे रोटी को बढ़िया से बेल लिया है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेला है, थोड़ा सा मोटा ही बेला है और उसके बाद में मैंने इसे कट कर लिया है। तो ये देखिए, इस तरह से मैं इसे मोटा मोटा कट कर लूँगी थोड़े से बड़े साइज़ में। आप चाहे तो छोटा साइज़, आप जिस भी साइज़ में इसे कट करना चाहते हैं, डायमंड शेप में आप आराम से इसे कट कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं इसके कितने बढ़िया से लेयर्स दिख रहे हैं। और इसी तरह से हमने सारे गोजा को हमारे कट कर लिया है और इसे एक प्लेट में रख लेती हूँ मैं। ये देखिए, और अब मैंने ऑयल को पहले से ही गर्म करके रखा हुआ है और इसमें मैं एकदम लो फ्लेम में इनको फ्राई कर लूँगी। की फ्लेम को एकदम लो रखा है मैंने। आप देख रहे हैं इसमें कितने छोटे छोटे से ऑयल में बबल्स आ रहे हैं। तो गैस की फ्लेम एकदम लो है और इसे हम आराम से फ्राई होने देंगे। ये देखिए, लगभग 10 मिनट के बाद मैंने इसे अच्छे से पलट दिया है और इसे आराम से फ्राई होने देंगे। तो ये देखिए, हमारे सारे गोजा हैं जो वो बढ़िया से फ्राई हो गए हैं। हमें इसे फ्राई करने में लगभग 12 से 15 मिनट का टाइम लगा है और ये आराम से एकदम खस्ता और करारे फ्राई हुए हैं। इन्हें मैं निकाल लेती हूँ।
ये देखिए इस तरह से मैंने इन्हें निकाल लिया है एक स्पाइडर में। आप चाहे तो एक पेपर पर निकाल लें, जिससे इसका एक्स्ट्रा जो ऑयल होगा वो सारा पेपर ऑब्जर्व कर लेगा। अब हम बनाने वाले हैं चाशनी। तो मैंने एक बड़ा कप भर के चीनी ली है, थोड़ा सा पानी डाला है और अब हम चीनी को बढ़िया से मेल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी जो चीनी है वो बढ़िया से मेल्ट हो गई है शुगर। आप चाहे तो इसकी जगह जो मिश्री होती है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने सिर्फ एक तार की चाशनी बनाई है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं की है। और अब हमने इसमें गोजा डाल दिए हैं जो हमने फ्राई करके रखे हुए थे और इसे लगभग एक मिनट के लिए ही हमने चाशनी में से कुक कर लिया था और इसे लगभग दो तीन मिनट के लिए लीड लगा दी थी। ये देखिए कितने यमी और टेस्टी, क्या सुंदर टेस्टी कलर आया है इसमें, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं ये देखने में। तो फ्रेंड मैंने इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग कर दी है, बारीक कटे हुए पिस्ता से इसे गार्निशिंग कर दिया है। आपको मेरे गोजा की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब हम चलते हैं हमारी लास्ट रेसिपी। तो अब मैं बनाने वाली हूँ होली की जान गुजिया। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाना है। तो लगभग दो से ढाई कप मैंने मैदा लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल मोइन के लिए। तो एक छोटा कप भर के मैं ऑयल डाल रही हूँ और इसे बढ़िया से मिक्स कर लूँगी। तो आपको तो पता ही होगा कि होली में कुछ भी हम बनाएं या ना बनाएं, पर हम गुजिया ज़रूर बनाते हैं। और ये गुजिया तो समझ लो हमारे जो होली का त्योहार है उसकी जान होती है। तो ये देखिए जो बचा हुआ ऑयल था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है और अच्छी तरह से सारी मोइन कर दिया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डस्ट करके बढ़िया से इसका डो बना लूँगी। तो डो को हमें बहुत ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है, थोड़ा सा सॉफ्ट डो बनाकर रेडी करना है। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा यानी चुटकी भर नमक डाल सकते हैं, उससे हमारी जो गुजिया है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगी। तो इसे मैंने ढककर रख दिया है लगभग 10-12 मिनट के लिए। और अब हम देख लेते हैं हमारा मावा। तो मावा मेरे यहाँ मावा वाइट कलर का आता है और मुझे वाइट कलर का जो मावा है ना एकदम मलाई मलाई जैसा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो मैंने क्या किया है, इसे एकदम स्लो फ्लेम में लगभग 10 से 12 मिनट के लिए गैस में अच्छी तरह से इसे कुक कर लिया, यानी भून लिया है। तो आप देख सकती हैं कितने बढ़िया से दानेदार हो गया है और इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया, यानी कि इस तरह का जो मावा है मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो एकदम वाइट कलर का जो मावा आता है चिकना चिकना मलाई जैसा, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता मुझे। तो अब मैंने इसे मिक्स कर लिया है और उसके बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। तो ये एक कप चीनी है, एक छोटा कप, इसे मैंने बारीक पीस लिया है। आप चाहे तो चीनी का जो बूरा आता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ कुछ ड्राई फ्रूट। तो बारीक कटे हुए पिस्ता डाले हैं मैंने, बारीक कटे हुए बादाम डाला है और बारीक कटे हुए काजू डाले हैं और इसमें चिरौंजी का यूज़ कर रही हूँ मैं और उसके बाद में इसमें किशमिश का यूज़ कर रही हूँ। आप जो भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं या स्किप कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने दो इलायची ली थी, जिसे मैंने मोटा दरदरा कूट लिया था और उसे भी इसमें डाल दिया है। और हमारे जो मावा का मिक्सचर है, यानी कि हमारी जो गुजिया की स्टफिंग है, इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। स्टफिंग मिक्स हो गई है। हाँ, आप एक चीज़ का ज़रूर याद रखें कि जब आप मावा में चीनी का चीनी को मिक्स करेंगे ना तो मावा हमारा एकदम ठंडा होना चाहिए, नहीं तो जो हमारी चीनी है ना वो मावा में जाते ही एकदम पानी रिलीज़ हो जाएगा इसमें से और जो मावा है वो बहुत ज़्यादा सौगी सौगी हो जाएगा, जिससे हमारी जो गुजिया है वो बनाने में आपको बहुत मुश्किल पड़ जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने डो को अच्छे से मल लिया है इसे 10-12 मिनट के बाद में। और अब मैंने एक औजार मंगाया था जिससे मैं बनाने वाली हूँ गुजिया। तो इसे मैंने मीशो से परचेस किया है और अब मैं दिखाती हूँ इसे किस तरह से बनाना है। तो इसमें मैंने दोनों जगह थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और अब मैं एक पेड़ा ले लेती हूँ, ये देखिए, और मैं इसे अच्छे से बेल लेती हूँ, यानी कि इसमें जो गुजिया के लिए रोटी है वो बनकर रेडी हो जाएगी। तो मैंने इसे अच्छी तरह से प्रेस कर दिया है ज़ोर से और ये देखिए ये टोटली बेस्ट है। मैं अगर आप इसे मंगाना चाहते हैं तो मैं आपसे बोलूँगी कि आप इसे बिल्कुल भी मत मंगाइएगा, आपको पैसे वेस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। चलिए, इसमें अगर रोटी नहीं बनी है तो मैंने जो गुजिया कटने वाला है ना उसमें मैंने भी ट्राई किया था, पर ये दोनों जगह से टोटली बेस्ट है, इसलिए मैंने जो हमारा नॉर्मल वाला जो हमारा पुराना तरीका है उसी तरह से गुजिया बनाए हैं। तो ये देखिए, मैं आपको ये भी दिखाती हूँ। तो रोटी को मैंने बेल लिया है गुजिया की और अब मैं भर देती हूँ इसमें स्टफिंग। और मैंने इसे जो हमारा गुजिया कट करने वाला होता है ना, गुजिया कटर, मैंने इसे फैला दिया है, स्टफिंग भर दी है और अब मैं इसे इस तरह से प्रेस कर देती हूँ। तो ये देखिए, बहुत मुश्किल हुई पर इसमें एक भी गुजिया बिल्कुल भी नहीं बना। हमारी पूरी स्टफिंग, हमारा जो डो है वो पूरा बेकार। ये देखिए आप, ये टोटली बेस्ट है, आप इसे बिल्कुल भी मार्केट से परचेस ना करें। और अब हम बनाते हैं हमारे पुराने तरीके से। तो ये देखिए, एक छोटा सा पेड़ा और एक छोटी सी रोटी मैंने बेल कर रेडी कर ली है। और अब हमारा जो पुराना गुजिया का सांचा है, मैंने बस उसमें इसको रख लिया है और लगभग दो से तीन चम्मच में इसमें मावा की स्टफिंग भर दूँगी। तो ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से बढ़िया से इसे फिल कर दिया है और अच्छे से इसे प्रेस कर दिया है, पलट के इसे बढ़िया से कट कर दिया है। ये देखिए, हमारे पुराने तरीके से हमारी जो गुजिया है वो बनकर रेडी हो गई है। तो सबसे बेस्ट तरीका मुझे गुजिया बनाने का यही लगा और इसी तरह से मैंने हमारे जितने भी गुजिया हैं सबको बनाकर रेडी कर लिया है। और अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। तो ऑयल को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है। ऑयल एकदम लो फ्लेम में गर्म है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में मैंने गर्म नहीं किया है। और एक एक करके मैं इसमें सारे गुजिया डाल दूंगी जितने एक बार में इसमें फ्राई हो सकते हैं।
तो ये देखिए मैंने सारे गुजिया इसमें एक एक करके डाल दिए हैं और इसे बढ़िया से आराम से फ्राई होने दूँगी मैं। और एक फोक की हेल्प से एकदम सॉफ्ट हैंड से मैंने इसे पलट दिया है। तो ये देखिए इसे मैंने बढ़िया से पलट दिया है और बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी हमें नहीं करना है, आराम से इन्हें फ्राई करने दूँगी मैं। तो ये देखिए, ये ऊपर से पलट नहीं रहे थे क्योंकि ये एक ही साइड इसका मसाला हो गया था, यानी स्टफिंग हो गई थी। तो थोड़ा सा ऑयल ऊपर से डाल डाल के मैंने इसे बढ़िया से फ्राई कर लिया है। ये देखिए, ये बढ़िया से फ्राई हो गई हैं हमारी जो गुजिया है। मैंने बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं रखा है इनका, हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन कलर इनका रखा है। तो मैंने एक बैच को फ्राई कर लिया है। इसी तरह से हमारी बची हुई जितनी भी गुजिया है उन्हें भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। तो एक एक करके, और गैस की फ्लेम को अभी भी मैंने लो ही रखा है। और अब मैं कर लेती हूँ इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। तो हमारी जितनी भी गुजिया है बढ़िया से फ्राई हो गई हैं और अब मैंने कर ली इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। आप चाहे तो इसमें ऊपर से पिस्ता से गार्निशिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड, हमारी Holi special जितने भी फेस्टिवल स्पेशल जो रेसिपीज़ हैं वो बनकर रेडी हो गई हैं। आप इस पकवान को जिस तरह से मैंने आपको बताया है आप इसे ज़रूर ट्राई करें। I am sure ये आपको बहुत ज़्यादा आसान लगेगा और इससे आपको ये जितनी भी रेसिपीज़ हैं वो बहुत ही खस्ता और करारी बनकर रेडी होंगी। तो फ्रेंड, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपकी फैमिली फ्रेंड में मेरी बनाई हुई रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मेरी मेहनत आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर करके जाइएगा। और तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, देखते रहिए मुझे यानी कि मेरे चैनल cooking with confidence को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, happy Holi आप सभी को।